सामें इस्टुडेंट आपका गर्जी टीचर स्वाधिन हाजर है अमीद करता हूँ आप सब लोग अपने घरों में होंगे और खेर ऐसे होंगे तो कि पूरे मुल्क के अंदर एगया रेकिनी की शुरत हाल है और बहुत से स्टुडेंट जो हैं वो परेशान है क्योंकि उनका पाहे का एक तस्वसाब वो टूट गया है क्योंकि 10th के पेपर हो चुके थे और 9th के पेपर दो हो चुके थे और बागी पेपर होने थे तो हमारे पूरे सोचल मीडिया के अंदर यूट्यूब के अंदर और मैसेजिस चल रहे हैं वाट्सआप पे मैसेजिस चल रहे हैं कि रूमर्स यह चल रहे हैं अफ़ाई हैं कि 9th और 10th के पेपर जो हैं वो कैंसल हो चुके हैं और 9th और 10th के स्टुडेंट को आगे प्रमोट कर जाएगा यानि कि मैं आप यह बताओं 10th के पेटिकल अभी होने थे 9th के दो पेपर हो गए थे और बागी पेपर अभी होने बागी है तो जब से यह रूमर्स चली हैं तो बहुत स्टुडेंट की मुझे कालें आ रही हैं और यह कह रहे हैं कि सर आया कि हमारे पेपर्स होंगे या नहीं होंगे या हम आगे प्रमोट करके जाएंगे मैं अपने उन तमाम स्टुडेंट को यह बात कहना चाहता हूं कि बिल्कुल भी इन रूमर्स के उपर आप वोजो ना दें अपनी चुड़ी बेपट कॉरें क्यूंकि चार अप्रेo रन तक हकोमत पंजाब का एक शेडूल है मौह तक हकोमत पंजाब tutorial ने चुक्ट का कहा हुगा है चुक्ट चार अप्रे zwischen टारां के वैल कंपरड़र जाएगा कोरणावारिस πα्री कि यह साज़गार नहीं तो ऐसा ऐसा हालात मामों पर आना चुड़ हो जाएंगे वो सकता है कि हुकुमात अप पंजाब नेंथ की नई डेक्षीट जारी कर देए इस तरीके से जो टेंथ के पेटिकल हैं उनकी भी डेक्षीट जारी कर देए तो मैं अपने तमाम फ्रेंट से ये कहूंगा कि आप बिल्ब भी आप हों पे तो जो ना दें अपनी स्टडी पे तो बज़्योते हैं तस्वस्त जारी रखें बिल्ब भी आपनी स्टडी को ना चोड़ें इंशाला बहुत जल्दी जो है वो डेक्षीट जारी हो जाए और जेक्षीट जब जारी होगी तो मैं अपनी इसी चैनल पे डेक्षीट को जारी कर दूँगा और आप वहां से देख सकते हैं तो आप अपने घर में रहें मैखूज रहें पूरे मुलक के अंदर एक याजिकनी की सुरतिहाल है कुछ भी नहीं पता कि कल क्या हो सकता है आप अगर हुस सके तो घर के अंदर रहें बाहर ना जाएं तो अगर आप बाहर जाएंगे पिर घर वापस आएंगे तो आप अगर अपने साथ वायरस लेके आगए तो घर वालों को भी एफैक्ट कर सकते हैं ये भी एक आप लोगों को एक मैसेज कनवे कर रहा हूं कि घरों के अंदर रहें घरों के अंदर टिक कर रहें बिल्कुल अपने आप स्टड़ी पर तबज़ो रखें और अपों के तो जो बिल्कुल भी नादें ये भी सुने में आ रहा है कि हकुमत पंजाब जो है जो कम मैसे लेकर 31 जुलाई तक चुटां करने जा रही है यानि कि एक महिना पहले चुटां करने जा रही है तो इसमें मुझे थोड़ी बहुत सचाहि लागी है क्योंके माई रमजान माई के महीने में आ रहा है तो हो सकता है कि हकुमत पंजाब जो है इन तेन मंद में चुटां करते हैं तो कुछ भी हो सकता है बिलकुर मैंने पहले भी काय के गया है यह कि रही है अपने स्टेडि पे फोकस करें आप स्टेडि पे फोकस करें और अपने पेपर की तारी करते हैं आप आप सब को स्लामत रखे अल्लाहाफिज